स्री शिवाय नमस्त ब्याम हर हर महादेव कैसे हैं आप सब देखे आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है सावन मास के पवित्र महीने का अंतिम दिन जो की 31 तारिक को है गुरुवार के दिन सावन मास के पवित्र महीने की पूर्णिमा दिति है देखो इस बार पूर्णिमा दो दिन है 30 तारिक को भी पूर्णिमा है और 31 तारिक को भी पूर्णिमा है देखो अगर पंचांग के अगर हम बात करते हैं न तो सावन मास की जो पूरिमा है वो 30 अगस्त को भूदवार के दिन दोफ़र में 12 बचकर 28 मिनिट से शुरू हो जाएगी जो कि 31 अगस्त को गुरवार को सुबह 8 बचकर 35 मिनिट तक रहेगी तो देखो 31 तारिक को भी उद्याकाल में ये पूरिमा तीतियारी है और 30 तारिक को पूरिमा की रातरी मिल रही है तो ये उपाय आप 30 को भी कर सकते हैं 31 को भी कर सकते हैं जब आपकी चाओ तब आप ये उपाय कर सकते हैं देखो बहुत ही प्यारा सा दिन होने वाला है क्योंकि रक्षा बंदन का पावन पर्व भी है और ये पूर्णिमा बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि ये भगवान शीव की पूर्णिमा है इससे शीव पूर्णिमा कहेंगे सावन की पूर्णिमा कहेंगे सावन में व्रत भी पूरे वीडियो को बिलकुल ध्यांते समझना चार महा उपाय के बारे में विस्तार से बताएंगे पुझी गुरुदेव की ही कता सुन करके समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल पर अगर पहली बारा हैं तो चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब करें देखो सबसे पहला होपाय है यदि आपके घर में धन संपदा की बहुत जादा कमी है तो पूर्णीमा का जो दिन होता है वो महाल लक्ष्मी को ही समर्वित होता है पूर्णीमा के दिन चंद्रमा अपने पूर्ण कलाव से युक्त होते हैं तो देखो करना क्या है बहुत प्यारा सो उपाय है सावन के पूर्णीमा है तामबे के पात्री के अंदर एक लोटा जल लेना साथ में लेना है पांच बेल पत्र बेल पत्र कहीं से भी खंडित कटे फटे नहीं होना चीए तामबे के पात्री के अंदर आपको पांच बेल पत्र डाल देना है और इसी जल से आपको भगवान शीव के शिवलिंग का अभिशेक करना है जब आप करोगे ना जब आप जल अर्पित करोगे तब आपको चंदरेश्वर महादेव का नाम लेना है देखो चंदरेश्वर महादेव का नाम लेना है और ये उपाय आपको प्रदोश काल के समय करना है चाहे 30 तारिकों करना चाहो या 31 तारिकों करना चाहो प्रदोश काल के समय ही उपाय करना लगबग आप ये उपाय करना 7 से 9 बज़े की बीच में आगई आपको बाचन में बहुत ही प्यारा सा उपाय है जो भी व्यक्ति ये उपाय करता है सावन की पवित्र पूर्णिमा पर उसके घर में कभी भी धन धानी की कमी हो ही नहीं सकती क्योंकि कमल गट्टा जो है वो धन प्राप्ति के लिए विशेश होता है और इस सावन की पूर्णिमा पर अगर आप भगवान शीव के शीवलिंग पर इस प्रकार से उपाय करते हैं तो आपके घर में अस्ट लक्ष्मियों का भी वास होता है तो यह उपाय आपको करना है अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की जो की बहुत ही विशेश है साथ चावल के दाने वाला देखो यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन का भग्य जो है वो चमक जाए आप चाहते हैं कि आपकी जीवन के सारी तकलीफे दूर हो जाए तो आपको यह उपाय करना चाहिए जो भी व्यक्ति चाहता है कि वो भग्य शाली बन जाए वो यह उपाय करेगा देखो करना क्या है बहुत प्यारा सा दीन है देखो चावल के दाने शीतलता को दर्शाते हैं शांती को दर्शाते हैं सुख को दर्शाते हैं और भगवान चंद्र जो है वो भी शीतलता का प्रतिक है तो आपको क्या करना है साथ चावल के दाने लेना है सैवन चावल के दान अब देखो आपने क्या करा ताम्डे का पात्र लिया उसके अंदर जल लिया साथ में आपने साथ चावल के दाने लिये पांच सफेद फूल लिये और अब आपको लेना है एक धुर्वा घास अब धुर्वा घास एसी लेना जिसमें तीन पत्या हो तीन ढूटो क्योंकि जहा करना है सबसे पहले साथ चावल के दाने जल के पात्र के अंदर डाल देना है ठीक है उसके बाद पांच पुष्प के पांच पुष्प भी जल के पात्र के अंदर डाल देना चंद्र मोली महादेव का नाम लेकर के पिर उसका एक दुर्वा घास भी आपको जल के पात्र के इंदर डाल दी अब जब भगवान शीव के शीवलिंग का जब अभिशेक करोगे तब इसका जो लोटे का जो मुख होगा वो आपकी साइड होना चीए इस प्रकार से आपको अर्पीत करना है चंद्र मोली महादेव का इसमरिन करते हुए जो भी व्यक्ति यह उपाय सावन की पूर्णिमा पर करता है देखो भगवान शीव ने अपने मस्तक पर चंद्र मा को धारन कर रखा है तो आप यह उपाय करते हैं जैसे ही चावल के दाने हो गए सफेद पूश्प हो गए जैसे ही भगवान शीव के शीवलिंग पर इस पर्ष होते हैं तो आपकी जीवन की सा की सावन के पूर्णिमा पर आपको पूर्णिमा पर आप यह उपाय करना है बहुत ही प्यारता सो अगर 31 इस तारिक को यह उपाय करते हो तो सर्वुत्यम होता है देखो करना क्या है थोड़ा सा शाहद लेना है एक बुन शाहद लेना एक चावल का दाना लेना चावल का दाना खंडित नहीं होना चीए साथ में लेना है एक बेल पत्र और साथ में लेना है कच्छा दूद थोड़ा उपाय कर सकते हो लेकिन रात्री में जो महत्व होता है क्योंकि पूरिमा दीती है तो रात्री में ज्यादा महत्व होता है तो पूरिमा तो यह उपाय आप रात्री में भी कर सकते हो देखो करना क्या है समझना भगवान शीव के मंदिर में गए आपको शहद से भगवान करोगे तो आपको प्रातना करनी है चंदर मोली महादेव से कि जीवन के सारे संकट सारे परिशानिया सारे कश्च जो है वो दूर हो जाए हमारे घर में जो टेंशन रहती है वो सब दूर हो जाए ऐसी काम ना करते हुए एक चांवल का दाना आपको अर्पित कर देना है अब इस चांवल के दाने के उपपर एक बेल पत्र अर्पित करोगे तो पत्ती का जो हिस्सा होगा वो आपकी साइड होना चीए और डंडी का हिस्सा आपके विपरिट साइड होना चीए ठीक है जैसे कि उत्तर मुखी होकर कि आप यह अर्पित कर रहे होंगे तो आप चांवल क नमस्तुभ्यम का जाब करते हुए मतलब दोचमच कच्चा दूद लेना है और बाकी पूरा जल लेना है और वह जल आपको हरfight करना है जिसी जल आप अरपित करोगे जैसे कच्चा दूद आप करोगे तो वह शिवलिंग से सीधा नीचे जलाधरी के वहां से निकलेगा उस जल को आपको जहल देना है बिलकुल थोड़े से जल को जहल देना है उसके आद आप ताम्य के पात्रिकेंद्र जो जल है वो भगवान शीव के शिवलिंग पर आपको और्पित कर देना है आगे शेरीर पर इसका छिटकाव करना है जो भी व्यक्ति ये उपाए इस सावन के पूर्णिमा पर करता है कि उनके जो घर में जो भी तनाव हो रहा है बच्चे बहुत जादा टेंशन लेते हैं बाद बाद पर टेंशन लेने लग जाते हैं समस्या उसे घिरे हुए हैं और आप चाहते हैं कि आपके घर में सुक्षान्ति का माहूल हो जाए परिशानिया सब दूर हो जाए तो ये भगवान शीव के शीवलिंग के उपर चड़ावा जल तो ध्यान रखना इस प्रकार से सुन्दर सी क्रिया करना और चिटकाव करना कोई भी परिशानी चल रहे होगी निशिती वो दूर हो जाएगी अब चोथा उपाए चोथा उपाए बहुत ही प्यारा सा उपाए कुछ भी नहीं करना है आपको तो केवल चंदर देव का आज के दिन दर्शन करना क्योंकि चंदर देव का दर्शन करना भगवान शीव के दर्शन करना वो भी पूर्णिमा के दिन हो सके तो भगवान शीव के मंदिर के सामने चल जाना और भगवान शीव के शीवलिंग का दर्शन करना भगवान शीव की ध्वजा का दर्शन करना जो जंडा होता है न दोजा उसका दर्शन करना और उसके बाद चंदरदेव का दर्शन करना जो भी व्यक्ति इस प्रकार से दर्शन करता है उसके घर में सुक्षान्ति स्वता ही चली आती है देखो पूर्णी मा पर चंदरदेव के दर्शन का विशेश महत्व होता है क्यों है महादीव